वंदे Purushottam. परम पूज्यपाद आचार्य देव द्वारा कही गई इष्टानुप्रेरक कुछ घटनाएँ, जो ऋत्विक सम्मेलन में वर्तमान आचार्य पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित हैं। एक दंपत्ति अधिक उम्र में संतान लाभ किए। एक दिन घर में एक ऋत्विक दादा के साथ वे इष्ट प्रसंग कर रहे थे। गृहस्थ ने बातों बातों में उस ऋत्विक दादा से प्रश्न किया, THAKUR ji को ग्रहण करके मुझे क्या प्राप्ति हुई है? क्या आप बता सकते हैं? इष्ट प्रसंग के दौरान गृहस्थ का युवक पुत्र फुटबॉल खेलने का पोशाक पहनकर वार्तालाप सुनने के लिए खड़ा हो गया था। उक्त ऋत्विक दादा ने गृहस्थ से कहा, देखिए, आपका अठारह उन्नीस वर्ष के उम्र का युवक पुत्र हम लोगों के जैसे वृद्ध लोगों के पास आकृष्ट हो गया है, जबकि उसके दोस्त मैदान में हैं। ठाकुर को ग्रहण कर आपकी यही प्राप्ति हुई है। हम लोगों का जीवन, परिवार, परिजन सब कुछ ठाकुर को धर ही नियंत्रण होता है। जब दुख से कातर होकर ठाकुर का स्मरण करते हैं, जब आनंद में अधीर हो जाते हैं, तब भी ठाकुर को प्रणाम करते हैं। हताश में पड़ते हैं, तब भी ठाकुर को पकड़कर उत्तीर्ण होते हैं। हम लोगों का जीवन सर्व अवस्था में ही THAKUR ji के द्वारा नियंत्रित है। एक और घटना, एक कृतज्ञता की घटना बता रहा हूँ। ठाकुर उस समय चिकित्सक के रूप में गाँव लौटे थे। एक संपन्न महिला के पैर में कार्बाकल एक तरह का घाव था। वह बोल रही थी कि मेरी चिकित्सा ठाकुर डॉक्टर ही करेंगे, अन्य डॉक्टरों से नहीं दिखलाऊँगी। दूसरे किसी डॉक्टर पर वह निर्भर नहीं कर पा रही थी। ठाकुर की चिकित्सा से वह महिला ठीक हो गई। उसके बाद दीर्घ दिन व्यतीत हो गया। महिला का धन सामग्री सब समाप्त हो गया, कुछ भी नहीं बचा था। अच्छी पोशाक आदि नहीं थी। एक नए चिकित्सक पर निर्भर करने के कारण ठाकुर उसको आश्रम में लेकर आए। विभिन्न तरह से खाद्य उसको खिलाते हैं, कभी नौ प्रकार की तो कभी 108 प्रकार की खाद्य खिलाते हैं। इसके साथ ही साथ उसको चिढ़ाने के लिए लोग भी उसके पीछे लगा देते थे, जिससे कि महिला को गुस्सा आ जाए। खिलाना और गुस्सा दिलवाने का काम चल रहा था। कभी उस महिला के सामने आदि रसात्मक कहानी कही जा रही थी। यह देखकर अनेकों के मन में प्रश्न जागृत होता था कि ठाकुर के सामने यह कैसी चर्चा हो रही है।
लेकिन गुस्सा दिलवाने के माध्यम से महिला का खाना हजम हो जाता था। कुछ ही दिनों में उसका स्वास्थ्य ठीक हो गया। हम लोग कार्यकलाप न समझकर विभिन्न तरह की धारणा बना लेते हैं। कालक्रम में इस महिला का स्वर्गवास हो गया। श्री श्री ठाकुर ने कहा, जितने दिनों तक उस महिला की परम आयु परमा, परम पिता दिए थे, उससे एक दिन भी कम नहीं बची थी। महिला थी रमनदा की माँ। और एक घटना, एक वृद्ध माँ को आचार्य देव रोज रुलाते थे। अंतरात्मा में चोट लगने जैसी बातें कहते थे, जिसे सुनते ही वह वृद्धा रोने लगती थी। दिन पर दिन अंतर को भेद करने वाली बातचीत होती थी। उनके आसपास जो रहते थे, वे लोग यह देखते थे, अनेक सोचते थे कि वृद्ध माँ पर यह कैसा अत्याचार है। उसका कारण न पता चलने पर ऐसा सोचना स्वाभाविक था। महिला की दृष्टि लगभग जा चुकी थी। चक्षु चिकित्सक जो चिकित्सा किए थे, वे लोग बोले थे कि दृष्टि शक्ति पुनः नहीं आ सकती है। लेकिन दिन पर दिन रोते रोते महिला की दृष्टि शक्ति लौट आई। महिला थी असम के आसूदा की माँ। दृष्टि स्वच्छता न रहने पर परम पिता को परखा नहीं जा सकता। आचार्य देव के क्षेत्र में भी वैसा ही है। हम लोग कामकाज देखकर उसका था ले नहीं पाते हैं। तीन सौ चौदहवां ऋत्विक सम्मेलन में आचार्य देव पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। एक और घटना। एक दिन देवघर ठाकुरबाड़ी से लौट रहा था। एक माँ दूसरी एक माँ को दिखाकर बोली, इस माँ का ऑपरेशन होगा, आशीर्वाद लेने आई हूँ। मैंने पूछा कि इस माँ से आपका क्या संबंध है? कुछ भी नहीं। उस माँ ने कहा कि एक दिन रिक्शा से घर लौट रही थी, लगा रिक्शा वाला का मन अच्छा नहीं है। पूछने पर पता चला उसकी पत्नी अस्वस्थ है, ऑपरेशन न करवाने पर बचेगी नहीं, लेकिन पैसे के अभाव में यह संभव नहीं हो पा रहा था। लगा बहुत गरीब है। विपत्ति में देखकर पहले उन लोगों की दीक्षा का इंतजाम करके ठाकुर बाड़ी में लेकर आई आशीर्वाद दिलवाने के लिए। इस माँ की चिकित्सा का दायित्व मैं ली हूँ। उस माँ की बात सुनकर बहुत अच्छा लगा। सामूहिक रूप से इस तरह का छोटा दायित्व लेकर समाज के सेवामूलक अनेक काम हम लोग कर रहे हैं। बहुत पहले गुवाहाटी में उत्सव हो रहा था। सामर्थ्य एवं संग्रह का बहुत अभाव था। आनंद बाजार के समय प्रसाद कहीं कम नहीं हो जाए, इसलिए बार बार माइक में कहा जा रहा था कि अधिक भोजन जो भी करे दरिद्रता उसे प्रायः ही धरे।
जिससे सभी कम खाएँ। उस परिस्थिति से आज गुवाहाटी में इतना बड़ा उत्सव देखकर लोग समझ सकते हैं सत्संग कितना गुणावृद्धि किया है। अवस्था का परिवर्तन जो भी हो, सामाजिक रूप से सेवा कार्य से जिससे दूर न रहे। श्री श्री ठाकुर हम लोगों को जो सिखलाए हैं, दुख कष्ट में लोगों के साथ खड़े होना, असुविधा दूर करके उनका अपना बन जाए, ठाकुर के पथ पर उसे आगे बढ़ाया जाए, यही हम लोगों का चिरंतर कार्य है। तीन सौ चौदहवां ऋत्विक सम्मेलन में वर्तमान आचार्य पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। एक और घटना। मेरा एक दोस्त डॉक्टर है, उसका मोबाइल खो गया। उसने सोचा कि ठाकुर से मिल जाने की प्रार्थना करेंगे। उसी वक्त उसको निष्काम प्रार्थना की बात याद आई। ठाकुर का नाम करते करते प्रार्थना किया कि आपकी जो इच्छा है वही हो। पुनः पाने की प्रार्थना नहीं किया। ठीक उसके तुरंत बाद जिसके पास वह मोबाइल था, उसने खबर भिजवाया कि मोबाइल मेरे पास है, ले लेंगे। प्रकृति भी उनसे, इष्ट से कुछ नहीं मांगती है। जब जो देना है वे स्वयं ही देंगे। इसी क्षण यदि मुझे थप्पड़ की जरूरत होगी, वे उसकी व्यवस्था कर देंगे। यदि सम्मान देना होगा तो सम्मान देने की व्यवस्था कर देंगे। मैं उनकी सेवा करता रहूँगा, उनका काम करता रहूँगा। जो पाना होगा वे ही व्यवस्था कर देंगे। इसलिए उनके पास कुछ मांगने का नहीं है। विगत काल से अनागत भविष्य तक यह प्रमाणित होता रहेगा। तीन सौ तेरहवां ऋत्विक सम्मेलन में वर्तमान आचार्य पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। एक और घटना। एक बार ठाकुर के नजदीक कुछ चर्चा हो रही थी। गिनती के कई लोग थे। ऐसे समय दूर खड़े एक व्यक्ति से श्री श्री ठाकुर पूछे, खाना खाए हो? वे जवाब दिए, नहीं। श्री श्री ठाकुर बोले, खाओगे नहीं? सज्जन बोले, बाद में खाऊँगा। कुछ देर बाद श्री श्री THAKUR ji फिर यही बात पूछे। वह सज्जन फिर बोले, बाद में खाऊँगा। तृतीय बार ठाकुर उनसे पूछे, तब एक दूसरा सेवक उनके नजदीक जाकर बोले, इस समय आपका श्री श्री ठाकुर के नजदीक रहना समीचीन नहीं है। इस चर्चा से आपको दूर रहने की जरूरत है। तब वह सज्जन वहाँ से चले गए। श्री श्री ठाकुर की वाणी है, ईश्वर के ही तुम कुकुर हो, निष्ठा की जंजीर गले में डाले, पुकारने पर तुम नजदीक आना, नहीं तो रहना दूर ही खड़े। एक बार कई दादा श्री श्री ठाकुर के पास बैठे हैं। ठाकुर बड़दा से बोले, चलो बाहर जाकर बैठते हैं।
ठाकुर घर से बाहर जाकर बैठे, बड़दा भी हैं। वे इशारा करते ही भक्त कर्मीगण प्रणाम किए एवं आसाम लौट जाने की अनुमति मांगी। उसके बाद वे लोग जाने के पहले बड़दा से मुलाकात करने गए। बड़दा बोले, तुम लोग ठाकुर से अनुमति लेने के समय सूखा प्रणाम किए, कुछ प्रणामी तो दे सकते थे। असल में वे लोग ठाकुर से अनुमति लेने के समय प्रणाम करके असावधानी वस्तः प्रणामी निवेदन करना भूल गए थे। यहाँ पर जो जो चर्चाएँ होती हैं उसे लोगों में संचारित कर देना चाहिए। स्वयं चर्चा करेंगे, लोगों को जानकारी देंगे, सभी लोगों को इसकी जानकारी मिले। तीन सौ छवां ऋत्विक सम्मेलन में वर्तमान आचार्य श्री पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। एक और घटना उन्नीस सौ छियानवे की बात है। पिताजी के एक प्रिय व्यक्ति कैंसर से आक्रांत थे। पिताजी मुझसे बोले, तुम गुवाहाटी में उनके घर जाकर शरीर पर हाथ सहला देना, उस दिन तुम्हारा हाथ मेरा हाथ होगा। निर्देशानुसार उनके घर में गया। मेरे साथ कामिनी डेका भी थी। आज 2016 वर्ष है, 20 वर्ष हो गया, वे अभी भी जीवित हैं। परम पिता की लीला हम लोग विश्लेषण करके नहीं समझ पाएँगे। उनकी दया की बातें सुनकर आनंद मिलता है, रोमांचित हो जाते हैं, प्रेरणा मिलती है। हम लोग को निरंतर चलना है। चरैवती चरैवती चरैवती। हम लोग प्रत्येक मुहूर्त में, हर एक क्षण में उनका आशीर्वाद वहन करके आगे बढ़ते जाएँगे। तीन सौ दुआ ऋत्विक सम्मेलन में वर्तमान आचार्य पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। बहुत दिनों पहले की बात है, प्रकाश पोद्दार नाम का एक विशिष्ट व्यक्ति बहुत दिनों से सत्संग मोटर गैरेज की गाड़ियों की रिपेयरिंग एवं अन्यान्य काम में सहायता करते थे। वे कलकत्ता के आसपास कहीं रहते थे। उस समय सत्संग मोटर गैरेज का दायित्व भूपेश दत्त पर था। गाड़ी के बिल से संबंधित किसी बात पर प्रकाश पोद्दार के साथ भूपेश दा का मत विरोध हुआ। किसी भी तरह समस्या का समाधान नहीं होने पर प्रकाश दा थाने में मुकदमा दर्ज कर दिए। प्रकाश दा दीक्षित नहीं थे, लेकिन श्री श्री ठाकुर के प्रति, श्री श्री बड़दा के प्रति बहुत श्रद्धा थी। एक दिन कलकत्ता में मेरे पिताजी रास्ता पार करने के समय प्रकाश दा से मुलाकात होने पर उनसे पूछे, क्या प्रकाश दा, आप पिताजी के नाम पर मुकदमा कर दिए हैं? पिताजी उस समय युवक थे। प्रकाश दा पिताजी को अच्छी तरह से पहचानते थे। प्रकाश दा बोले, नहीं भाई, मैं तो भूपेश दत्त के नाम पर मुकदमा किया हूँ। पिताजी बोले, गाड़ियां तो सत्संग के नाम पर हैं, इसलिए मुकदमा तो पिताजी को ही लड़ना पड़ रहा है। प्रकाश दा लज्जित होकर बोले, तब तो अभी तुरंत मुकदमा वापस लेना पड़ेगा। पिताजी बोले, तब चलिए देवघर। प्रकाश दा बोले, मैं किस मुंह से बड़दा को अपना चेहरा दिखाऊंगा?
पिताजी बोले, चलिए न, कहकर प्रकाश दा को देवघर लेकर आ गए। श्री श्री बड़दा से मुलाकात हुई। मुलाकात होते ही प्रकाश दा श्री श्री बड़दा से बोले, बड़दा, मुझसे अपराध हो गया है। भूपेश दत्त के व्यवहार के कारण मैं गुस्से में आकर मुकदमा कर दिया था। उसके बाद समस्या का समाधान हो गया। प्रकाश दा के रहने का इंतज़ाम श्री श्री बड़दा के घर के नज़दीक एक मकान में हुआ था। संध्या बेला ठाकुर का दर्शन करने जा रहे थे। दूर से दिखाई पड़ा श्री श्री ठाकुर यति आश्रम में बैठकर कर्मियों को डांट डपट कर रहे हैं। डांट डपट इतनी भयावह थी कि समग्र आश्रम प्रांगण कांप रहा था। सामने कोई जाने का साहस नहीं कर पा रहा था। प्रकाश दा डर के मारे दूर एक पेड़ के पीछे छिप गए। इधर मन ही मन सोच रहे हैं, इस उम्र में इतना गुस्सा करने से कहीं THAKUR ji की तबीयत खराब न हो जाए। ठीक उसी समय एक व्यक्ति तेज़ी से आकर ऊँचे स्वर में पूछा, यहाँ प्रकाश पोद्दार नाम का कौन है? ठाकुर उन्हें बुला रहे हैं। यह बात सुनते ही प्रकाश दा को लगा, मुकदमा से संबंध में डांट पड़ेगी। उस डर से बहुत भयभीत हो गए। किसी तरह साहस संचय करके प्रकाश दा ठाकुर के समीप हाजिर हुए। नजदीक पहुँचने पर उन्हें ठाकुर बहुत सहज, शिशु, सरल भाव में बैठे मिले। क्रोध का कोई चिन्ह भी उनके चेहरे पर दिखाई नहीं दे रहा था। प्रकाश दा दर्शन एवं प्रणाम निवेदन किए। श्री श्री ठाकुर उनका कुशल मंगल पूछे। ठाकुर दर्शन के बाद प्रकाश दा कृतज्ञता व्यक्त करते हुए पिताजी को साष्टांग प्रणाम किए और बोले, भाई, आपके कारण मुझे एक महापुरुष का दर्शन हुआ। तीन सौ दुआ ऋत्विक सम्मेलन में पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। एक और घटना। एक अंचल में हाथी का बहुत उपद्रव था। विभिन्न बगीचों में घुसकर पेड़ पौधों को कई बार तहस नहस कर दिया था। एक गरीब आदमी का कुछ संख्या में कटहल का पेड़ था। उसके बगीचे में घुसकर हाथी का दल तांडव करना शुरू किया। उसके बगल में एक सत्संगी का बगीचा था। वहाँ अनेक फल के पेड़ थे, लेकिन वहाँ पर कभी भी कोई हाथी नहीं गया। हाथी के उपद्रव से बचने के लिए तब वह गरीब आदमी सत्संगी के पास जाकर शरणापन्न हुआ। वह गुरु भाई उसके बगीचे में जाकर हाथी को संबोधित करके कर जोड़कर कातर कंठ से बोला, हाथी भाई, इस बगीचे का मालिक बहुत गरीब है, ये पेड़ ही उसकी पूंजी है, दया करके इस बगीचे को छोड़कर चले जाइए। मंत्र की तरह काम हुआ। हाथी का यह दल सूंड उठाकर अन्यत्र चला गया। इसलिए कहता हूँ, यथार्थ भाव से कहने पर जंगल का हाथी भी यदि बात सुन सकता है तो अंतर स्पर्शी याजन लोगों पर भी सफल होगा ही। स्वयं को भावमुखी रखना होगा। परम पिता के इप्सित लोक संग्रह के इस महान कार्य में आचार्य देव की इच्छा को मूर्त करने के लिए व्रती होना होगा। दो सौ अंठानवेवां ऋत्विक सम्मेलन में वर्तमान आचार्य पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित।
एक और घटना, एक कर्मी अस्वस्थ थे, बिछावन पर पड़े थे। सहकर्मी उनके कान के नज़दीक जाकर बोले, आचार्य देव हम लोगों को दस लाख दीक्षा देने का निर्देश दिए हैं, आप क्या कुछ नहीं देंगे? अस्वस्थ दादा टकटकी नज़रों से देखते हुए कुछ बोले जो किसी को समझ में नहीं आई। सहकर्मी एक हज़ार दीक्षा पत्र उनके बिछावन पर रखते हुए बोले, दीक्षा पत्र रहा, दीक्षा देने की कोशिश करेंगे। एक महीने बाद अस्वस्थ दादा के साथ उस कर्मी की मुलाकात होने पर पूछे, कैसे हैं, क्या समाचार है? उल्लास सहित जवाब मिला, डेढ़ हजार दीक्षा दे चुका हूँ, और यदि दीक्षा पत्र है तो दे जाएँ। दीक्षा पत्र रहता तो और दीक्षा देता। उस कर्मी को चिकित्सा की कोई प्रयोजन नहीं हुई। आशीर्वाद वहन करने के चलते शरीर स्वतः रोग मुक्त हो गया। और एक दादा फोन में जानकारी मांगी, मुझे ब्लड कैंसर का पता चला है, मैं क्या दीक्षा दे सकता हूँ? अर्थात ऐसे अस्वस्थ शरीर में दीक्षा देना समीचीन होगा या नहीं? ब्लड कैंसर से पीड़ित होकर भी मृत्यु से डर नहीं है, रोग के विषय में फोन में कोई चर्चा ही नहीं थी। दो सौ निन्यानवेवां ऋत्विक सम्मेलन में पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। एक और घटना, मेरे उम्र के एक कर्मी सैतालीस अड़तालीस वर्ष होगा, कलकत्ता सूर्य सेन स्ट्रीट मंदिर में रहते हैं। रात में छाती में बहुत तेज दर्द हुआ। डॉक्टर ने कहा, इनका हृदय चिकित्सा के विशेष केंद्र में ले जाना होगा। तुरंत अस्पताल में ले जाकर चिकित्सा की गई। उस दिन मैं उत्तर बंग के बरबिसा मंदिर में था। मैंने उक्त अस्पताल के साथ युक्त चिकित्सक ऋत्विक दादा के पास उसका समाचार लेने के लिए फोन करवाया। जिसके छाती में बहुत तेज दर्द हुआ था, वह याजन व दीक्षा कार्य में ही रहता था। ऋत्विक चिकित्सक से पूछा कि वह व्यक्ति क्या याजन और दीक्षा दान देने लायक है न? ऋत्विक चिकित्सक हंसते हंसते उत्तर दिए, रोगी होश में आते ही उपस्थित डॉक्टर एवं नर्स को याजन करना शुरू कर दिया। हम लोग किसी भी तरह पराजित होना नहीं जानते हैं, यह बड़ा ही आनंदमय मुहूर्त है। दो सौ निन्यानवेवां ऋत्विक सम्मेलन में पूजनीय वर्तमान आचार्य श्री श्री बाबाई-दा से संग्रहित। एक और घटना, कुछ दिनों पहले मैं उत्तर बंगाल गया था। वहां पर एक अद्भुत घटना घटी। उत्तर बंगाल के बसिरहाट बाजार में आग लग गई। अनेक संख्या में दुकान एवं घर आग में जलकर राख हो गया। उसी बाजार में एक गुरु भाई का दुकान था। दुकान में ठाकुर का एक फोटो था। सभी लोग अपने दुकान से सामान निकालने में व्यस्त थे। अग्निशामक दल भी वहां पहुंच गया था। वह दीक्षित गुरु भाई कह रहा है, मेरे दुकान से कोई कुछ नहीं निकालेंगे, मैं पहले अपने ठाकुर का फोटो निकालूंगा, उसके बाद जो होने का है होगा। अनेकों बोले, तब तक दुकान जल जाएगा। लेकिन वह गुरु भाई बोला, जो भी हो, मैं सर्वप्रथम अपने ठाकुर का फोटो पहले निकालूंगा। वह आग में कूदकर ठाकुर का फोटो निकाल कर ले आया। उसके शरीर में थोड़ी भी आग नहीं लगी थी। जिनको अपने हृदय में स्थापित किया था वे ही उसकी रक्षा किए।
दो सौ निन्यानवेवां ऋत्विक सम्मेलन में वर्तमान आचार्य पूजनीय बाबाई-दा से संग्रहित। जय गुरु।